नमस्ते किसान, नमस्ते भारत, मैं किरन किसान, किसान पाठशाला के साथ, और मैं हूँ आज एक कपास के फिल पर हरियाना में, हरियाना आप जानते होगे, उत्तरी भारत का एक राज्य है, और यहाँ पर पहले, मतलब दो तिन साथ पहले, कोरोना से पहले, कापी बड़े मात हमें कपास का उत्पादन होता था, लेकिन कोरोना के बाद, और गुलाबी इल्ली के कारण, कपास यहाँ पर बहुत कम होता जा रहा है, और यह हमारे किसान मित्र है, मन्जिद जी, जो बीएपेस में काम करते है, जवान है, देश की सेवा कर रहे है, और उनका एक फिल्ड ह आसपास तो कही पर पूरा धान का खेत है, पूरा धानी लगाते है, लेकिन इन्होंने अपने किसान पाच्छला के गाइडलेंड से कपास लगाने का प्रयास किया है, हिम्मद जूटाई है कि आपकी गाइडलेंड के किसान पाच्छला के गाइडलेंड से कपास के खेती कर का नाम बताइए और कहा पर खड़े है कितना एकड में लगाया आपने कपास ये डेड़ एकड में है शायद मंझेज जी बोले 25 अपरेल की तारिक है 25 अपरेल को लगाया है और वेज जी मैं एक बात बोलना चाहता हूं कि इससे पहले आप मतलब हर्याना में काफी बड़ी मात्रा में कपास की खेती होती थी पहले काफी होती थी इसके पर रोग आने लगया आप छोड़ी के लोग रोग कुन-कुन से आ रहे हैं पता नहीं मैं यह दवाई बेचनी आए बता हूं हमने जानकारी को बने आप अच्छा अच्छा तो उससे पहले आप जो खबाश लेते हैं उसमें और यह आभी आ ले रहे हैं इसमें क्या फरकार रहा है ये तकडी है पूसल अच्छी है किशा पहले हैट पहले शाओवारी होती थी हिसाफ कि लगाती ते आमारे यहां ट्रैटर से बिजाई करते हैं तो वरकि होती है तो जो कर रहा है का पास आपकी नजर में अच्छी है अच्छी है तो रोश की खेद में क्रेमिकल का है उससे दी गणिए अच्छी है वह मिट्टी का सप्रे करते हैं कि पंदरा बीच दिंबाद करते हैं यहाँ पर यह इमने कपाश लगाएता है शैद आज बाए दो के ग्राप पर पुरा फ्लट से करते हैं हर्याना में यह दिक्कत की काफी मातरा में होती थी यहाँ पर पहले लेकिन कुछ कारण वस डंपिंग पोदा हो जाता है और वह लबीले के कारण काफी कम मातरा में यहाँ पर कपास का केतिया भी हो रही है यह मंजद भही ने किसान पाचला से जुड़े हैं उनको पता चला बट्टिकाद और रिवियं कर रहे है वाल तरी मातरा में स्प्रे रख अधनों के कर रहे है लुणने कुछ दरा टाले से उनको पते यह को वह रोग है यह रोग नहीं है इसमें क्या हो रहा है जो आप खाद वगरा देते हैं उसका डिपिशेंस है निचे से अच्छी जरु से उठाने पा रहा है अब खाद दे रहे लेकिन थोड़ा यह तो फ्योद अंदेर है वह जमीन में थोड़ी जी रहा है अनी वह तो प्रेय वह रही हँए वह तो अलग है लेकिन निचे से पे चाय नोसको फोडोग भर्नी के लिवो पाद निचे खाद निचे ए इसमें हो रेची चाहँ है तो पाणी खा civरड यह तो अब देऊ question कर देख भी पाणी दीया है पानी भेर देगा भीच में फोड़ गई यहार कर दो है कर दो है कर दो है बारिश का समय चारा है तो को जरूर थी नहीं पाणीड इसमें यह पोश्क ततो की कारणे यह से नोज हो रहा है तो इसमें कुछ mosquito अगर होते हैं सज्टकिंग पेस्ट उसका अड़या है इस पर इसा है इस पर कंटीनु वही उपा है पूरे खेत में अभी जू इपर उपर जो स्प्रेई गर दे न वही उंको बोलना है कि प्रेव पूरा निचे से है Поняти रचेओं और सब्सकार कृतिन है क्योंकि क्या हुता है कि अधो बहुरु सारे कीट पतग न तू नीचे आते हैं रहुता है तू अजोप है जया बहुता है तो स्टकार दीचकर का ज़से साइट से उपर से नहीं मारते हैं साइट से करना चाहिए और निचे का भी तोड़ा कम हो जाए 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 ज़ाए अब यह जिसा दिक्कत है अर 15-15 दिन में न तो यह दिक्कत है तो आठ ड़ दिन में भी कर जाए निए बड़ा मेहनत लगेगी अपर लाते तो खर्चा नही क्योवल मिठ्टी का स्प्रेय और उसमें वह वाई सुने मेटा लगना है क्योवल मिठ्टी तो पंदरा दिन माले है एक पर आग फेर डल जाए है तो बर दोनों ड्रम अम डाज जा है तो अपने पर निट करते रही है और मैंने कुछ खाद वगरा लिगके दे उनको खाद हां मिठ्टी में मिठ्टी के मिठ्टी की खाद करे कैgrown कि की यह सिरस्टेलेंदार क्रते किया उनका दान भी कर रहे कुछ बाज्रा कर रहे उस पीजनी फिर्ग कर रहे कि जूड़ रहे किशान प्पाख्शाला जी साथ मैं किरन किशान और मेरे साथ में द॥र दान में कोई शपरे नीकी है अभी